साथन वसकार बहुत स्वागत है हमारे इसे चैनल में दोस्तो इस वीडियो में जेनल साइंस के मौस्ट इंपोर्टन कोश्चन अंसर करेंगे और ये इस वीडियो का पंद्रा है इसके पहले जो इस पर 14 वीडियो जो अल्रडी अप्लोड कर चुका हूं अगर आप उससे स्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से जो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और इस सीरीज में एक हजा सेलक्टेट को सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन भी ओन कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप इस वीडियो को पूरे ध्यान से और लास तक जूरूर देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक चूरूर करें तो चलिए दोस्तों देखते हैं इस वीडियो का पहला प्रस पहला प्रस नहीं आग लगने तथा फैलने की सबसे कम संभावना किस बस्तर में होती है वो होती है दोस्तू सूती बस्तर में ठीक आग लगने तथा फैलने की सबसे कम सभावना किस बस्तर में होती है दोस्तू होती है सूती बस्तर में नेस्ट कोश्चन है लोहे का सबसे प्रचूर सुर्थ कौन सा है वह दोस्तो हरी सबचिया लोहे का सबसे प्रचूर सुर्थ कौन सा है दोस्तो हरी सबचिया नेस्ट कोश्चन है ततकालिक सक्ति के लिए धावको को कौन सा पदार्थ दिया जाता है वो दिया जाता है दोस्तो उर्वरा कौन सा है वह है दोस्तों कंपोस्ट पोधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरा कौन सा है दोस्तों वह है कंपोस्ट ठीक नेस्ट कोशन है पेट्रोलियम किस परकार की चटानों में पाया जाता है वो पाया जाता है दोस्तों और साधी पेट्रोलियम किस परकार के चट्टानों में पाय जाता है दोस्तों और साधी सेल चट्टानों में पाय जाता है नेस्ट कोश्चन है गुबारों को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस कौन सी है हुए है दोस्तोi helium gas ठीक गुबाराओ को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली gas कौन सी है दोस्तो क्ऌन सांग प्रभावित होता है धूस्तो ता है यक्रित चिसको लिभर भी कहा जाता है नेस्ट कोशन है सभी अमलों में अनिवारे रूप से पाय जाने वाला पदार्थ क्या है वो है दोस्तो हाइड्रोजन यानि H2 सभी अमलों में अनिवारे रूप से पाय जाने वाला पदार्थ कौन सा है दोस्तो वो है हाइड्रोजन यानि H2 नेस्ट कोशन है किरित्रिम गुर्दा किस सिधानत पर कारे करता है वो करता है दोस्तों अपोहन यानि डियलेसिस के सिधानतों पर जो है किरित्रिम गुर्दा कारे करता है ठीक नेस्ट कोशन है बच्चे के दूध पीते समय अस्थनों में दूध का निस्कासन किसकी मदद से होता है वहता है दोस्तू आकसी टोक्सिन की मदद से बच्चे के दूध पीते समय अस्थनों में दूध का निस्कासन किसकी मदद से होता है दोस्तू वो हता है आकसो टेक्सिन की मदद से ठीक नैस्ट कोश्चन है लॉंग किस से प्राप्त होती है वो हती है दोस्तों पुस्प कली से लॉंग किस से प्राप्त होती है दोस्तों पुस्प कली से नैस्ट कोश्चन है वो जो नस्थर हमें किस से सनरक्षन परदान करती है वो करती है दोस्तू प्राबैगनी बीकिरंड से वो जोन अस्थर जो है हमें किस सनरक्षन परदान करती है दोस्तू प्राबैगनी बीकिरंड से करती है next question है गर्म किये जाने पर नीले कांच में किस रंग की चमक होती है वोट यह दोस्तू लाल रंकी गर्म किये जाने पर नीले कांच में किस रंकी चमक होती है दोस्तू लाल रंकी होती है नेश्ट कोच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् हत्तपुन है वह दोस्तों पराबैगनी किर्णों को रोकने के लिए उजोन परत जो है एक रक्षा आवरण बनाती है ठीक नैस्ट कोशन है अंताजवार यानि टाइफाइड के लिए समानता उपयोग की जाने वाली अस्थी कौन सी है वह दोस्तों क्लोरो माइसिटिन ठीक न इन बार या फिर हुंगूल किसका है इसके दोस्तों पारा यानि एच जी का नैस्ट कोशन है सरीर के ताप का नियंत्रण किसके द्वारा होता है वह दोस्तों हाइपो थैलेमस के द्वारा होता है उसका नियंत्रण जो है किसके द्वारा होता है दोस्तों होता है हाइपो थ ठीक है दोस्तू नेस्ट कोश्चन है कसेरुक डंड में कितनी हड़िया होती है वोती है दोस्तू 33 कसेरुक डंड में कितनी हड़िया होती है दोस्तू 33 हड़िया होती है नेस्ट कोश्चन है बीसी जी का पूरा नाम क्या है वो है दोस्तू बैसिलस कामेट गिर्विन बैसिलस कामेट गिर्विन ठीक नैस्ट कोश्चन है एथलिफ फूट नामक रोग जो है किसके द्वारा होती है वो तिये दुस्तु कवक के द्वारा नैस्ट कोश्चन है फैलेरिया नामक रोग किसके कारण होता है वो ता दुस्तु क्यूलेक्स मच्छडों के काटने से ध्यान दिज कोहल 95% मिस्रावाट को किया कहाता है जोस्तों ग्रैस होल कहाँ चाहता है किस बिटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है वह पाया जाता दूस्तों बिटामिन बी नेस्ट कोश्चन है एंपियर सेकेंड किसका मात्रक होता है वो ता दोस्तू आवेस की मात्रा का मात्रक होता है नेस्ट कोश्चन है इलेक्टरान भोल्ट किसका मात्रक होता है वो ता दोस्तू उर्चा का इलेक्टरान भोल्ट जो है आग किसका मात्रक होता है दोस्तू धेन क्या जाता है नैस्ट कोशन है बिधुत बल्व की जोती दश्चता का मात्रक क्या है वह दोस्तों लिवमेन या फिर वाट बिधुत बल्व की जोती दश्चता का मात्रक क्या है दोस्तों लिवमेन या फिर वाट नैस्ट कोशन है शरीर में एनेमिया रोग किसके कारण उ है आशरीर में एनेमिया रोग जो है उत्पन होता है नेस्ट कोश्चन है मुत्र का पी एच मान क्या है वह दोस्तों 6 मुत्र का पी एच मान कितना होता है दोस्तों 6 होता है नेस्ट कोश्चन है बिरंजक चुन का सुत्र क्या है वह दोस्तों CA OCLCL ठीक बिरंजक चुन का सुत् किसका सुचक है वह है दोश्तों deuterium oxide यानि d2o का भारी पानी यानि heavy water यानि deuterium oxide यानि d2o का तो दोस्तों इस video मुझेटा है तो दोस्तो आई होब कि यह video पसंद आ हो कजरू पसंद आ है तो वीडि को like जुरू कर दें और ऐसे important वीडियो जहाँ आपको यहाँ पर मिलती रहेंगे आप बस वीडियो को like कर दिया करें चैनल को subscribe करें बेल आइकन दबाएं, thanks for watching